हेलो फ्रेंड्स, मैं राजेश स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। तो आज मैं बीपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर का सिविल का जो मेंस में क्वेश्चन किस हिसाब से पूछेगा, किस टाइप का एग्जामिनेशन का स्कीम क्या होगा, वो मैं डिस्कस करूंगा आज। तो उसमें टोटल देख रहे हैं हम लोग जैसा 6 पेपर होगा, ठीक है, जिसमें जनरल हिंदी जो सामान्य हिंदी है ऑब्जेक्टिव होगा, 100 क्वेश्चंस रहेंगे उसमें और 100 मार्क्स के रहेंगे, जिसमें 30 जो है वो क्वालिफाइंग है, वो उसका मार्क फाइनल में नहीं जुड़ेगा, जो फाइनल मार्क जिस पे रिजल्ट तैयार होगा उसमें नहीं जुड़ेगा। और 3 घंटे का ये एग्ज़ाम होगा हिंदी का। उसी तरह इंग्लिश है, इंग्लिश भी ऑब्जेक्टिव होगा, 100 क्वेश्चन रहेंगे 100 मार्क का, वो भी सिर्फ क्वालिफाइंग है, 30% है, उसमें नंबर लाना होगा मिनिमम। ये भी 3 घंटे का एग्ज़ाम होगा। और उस तरह जनरल स्टडीज़ है, वो भी 100 क्वेश्चन 100 मार्क के, और वो भी 3 घंटे का होगा। तो ये जिसमें हिंदी और इंग्लिश जो है उसका वो सिर्फ क्वालिफाइंग रहेंगे, उसका मार्क फाइनल रिजल्ट में नहीं जुड़ने वाला है। तो और जनरल स्टडीज़ का जुड़ेगा, जनरल स्टडीज़ 100 क्वेश्चन 100 मार्क का 3 घंटे का एग्ज़ाम होगा, ये जुड़ेगा। और हिंदी और इंग्लिश का एग्ज़ाम में सिलेबस के बारे में बताया गया है कि इतना ही रहेगा, जैसे ये उसके बारे में जो एग्ज़ाम स्टूडेंट है उसके बारे में यही पता लगाया जा सके कि इसे हिंदी और इंग्लिश का नॉलेज प्रॉपर है या नहीं है, ठीक है, इतना ही सिलेबस है इसका। तो और जनरल स्टडीज़ में तो सिलेबस पता ही होगा। फिर जनरल Engineering साइंस, जो जनरल Engineering है उसमें ऑब्जेक्टिव होगा, 50 क्वेश्चन रहेंगे 100 मार्क्स के, 1 घंटे का एग्ज़ाम होगा वो। और उसी का सब्जेक्टिव भी होगा जिसमें 10 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें ओनली 5 अटेम्प्ट करने हैं आपको, और वो भी 100 मार्क के रहेंगे, और उसमें 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा सब्जेक्टिव में। ऑब्जेक्टिव में 1 घंटे का और सब्जेक्टिव में 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा। और इस तरह पेपर 5 जो है वो civilengineering का ऑब्जेक्टिव पार्ट 1 जो है ऑब्जेक्टिव है और सेकंड पार्ट सब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव सेम पैटर्न है, 50 क्वेश्चन 100 मार्क 1 our. और पेपर 2 जो है इसमें सब्जेक्टिव है, जो 5 या 6 क्वेश्चन रहेंगे, बहुत तो 6 7 7 भी रह सकते हैं, उसमें से कोई 5 आपको करना है, जिसमें फर्स्ट जो है क्वेश्चन कंपलसरी रहेगा और वो 100 मार्क के रहेंगे, 2 घंटा टाइम मिलेगा उसके लिए। और पेपर 2, ये पेपर 6 जो है वो भी ऐसा ही रहेगा, सेम पैटर्न का, वो अलग अलग रहेगा, सिलेबस अलग अलग है दोनों का। उसमें कुछ सब्जेक्ट पेपर इसमें 6 में है, कुछ सब्जेक्ट पेपर 5 में है, तो इस हिसाब से होगा। पेपर 1 में जो है, पेपर 6 के पार्ट 1 में जो है वो ऑब्जेक्टिव होगा, 50 क्वेश्चन 100 मार्क का, 1 घंटे का टाइम मिलेगा। और पेपर 2 जो होगा उसके पार्ट 2 वो सब्जेक्टिव होगा, इसमें भी 5 ज़्यादा 5 या 5 से ज़्यादा क्वेश्चन रह सकते हैं, जिसमें से सिर्फ 5 अटैम्प्ट करने हैं आपको। 100 मार्क के रहेंगे, 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा इसके लिए, और 100 मार्क का जो है वो इंटरव्यू रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर हम देख रहे हैं कि अगर हिंदी और इंग्लिश जो क्वालिफाइंग है इसका तो मार्क जुड़ने वाला है नहीं, तो टोटल हमारे पास टोटल 800 नंबर के हो रहे हैं, जिसमें 3 2 5 और 2 7, 700 नंबर के ये एग्ज़ाम हो गए जो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा, और बाकी 100 के इंटरव्यू हो गए। टोटल 800 में जो होगा वो रिज़ल्ट बताया जाएगा। 800 में जिसको जितना परसेंट आएगा वो रिज़ल्ट में रिज़ल्ट उसका होगा, जितना कट ऑफ जाता है। और जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क है वो 30% तो सबको लाना ही है मिनिमम, और वो जनरल के लिए जो है 40% है, बीसी के लिए 36.5% है, ईबीसी के लिए 34%, एससी एसटी और फीमेल और पीडब्ल्यूडी जो है उसका 32% है। ठीक है, ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क है। ठीक है, और ये जो क्वालिफाइंग पेपर है जैसे हिंदी और इंग्लिश है उसमें 30% आपको मार्क लाना ही होगा, तभी आपका जो पहले का पेपर होगा उसके बाद का वो चेक होगा। ठीक है, तो ये पैटर्न हो गया, स्कीम हो गया एग्ज़ाम का, किस हिसाब से एग्ज़ाम होगा, कैसा ये इसका पैटर्न रहेगा। और इसका जो सिलेबस है, हम लोग सिलेबस को भी डिस्कस करेंगे। सिलेबस जो है वो कुछ खास है नहीं, तो इसके लिए देखिए सिलेबस जो है हिंदी का, हिंदी है पेपर 1 हिंदी, जैसा कि हम लोग देखे थे पहले, उसमें सिर्फ इतना ही आएगा जिससे उस स्टूडेंट के बारे में ये पता लगाया जा सके कि इससे प्रॉपर हिंदी आता है नहीं है। जनरल इंग्लिश है, उसमें एरर है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, 20 क्वेश्चन रहेंगे इसमें, 20 क्वेश्चन रहेंगे, साइनोनिम रहेंगे 10 क्वेश्चन, एंटोनिम 10 क्वेश्चन, फिर फिल इन the blanks के 20 क्वेश्चन रहेंगे, एडम्स फ्रेज के 10 क्वेश्चन रहेंगे, and one word substitution जो है उसके 10 क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद जनरल स्टडीज़ है, जनरल स्टडीज़ का सिलेबस ये सब है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। स्क्रीनशॉट लेकर के आप इंग्लिश में ये सिलेबस दिया हुआ है, इसीलिए ये बहुत सही रहेगा आप लोग के लिए, जो क्योंकि एडवर्टीज़मेंट में जो है वो प्योर हिंदी में दिया हुआ है तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है हिंदी में, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के इसे सेव कर सकते हैं। ठीक है, और उसी तरह जनरल Engineering में Engineering मैकेनिक्स है, सर्वेइंग है, सॉम है, फिर मटेरियल है, Engineering मटेरियल और कंस्ट्रक्शन जिसे बिल्डिंग मटेरियल भी कहते हैं, और इकोनॉमिक Engineering इकोनॉमी है, यही सब है। सीपीएम पार्ट जिसके अंडर आता है, तो ये सब है जनरल Engineering के पेपर है। कुछ ट्रांसपोर्ट फेनोमेनन है, एनर्जी कन्वर्जन है जिसे थर्मोडायनामिक्स बोलते हैं, फिर एलिमेंट्री Engineering है, बेसिक इलेक्ट्रिकल Engineering वाला, इन्वायरमेंटल Engineering है, ये सब आपके आ जाते हैं पेपर 4 में। ठीक है, ये सब आप स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए, सही रहेगा आपके लिए। और उसके बाद पेपर 5 में जो है, जो civilengineering का, जिसमें ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों होने वाले हैं, उसमें स्ट्रक्चरल एनालिसिस है, ठीक है, आरसीसी है, स्टील है, प्री स्ट्रेस है, ये सब के क्वेश्चन रहेंगे। सब्जेक्टिव न्यूमेरिकल इसमें बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है, इसमें ज़्यादातर न्यूमेरिकल ही पूछते हैं, थ्योरी बहुत कम पूछा जाता है। और सॉइल मैकेनिक्स है, फाउंडेशन Engineering, ये सब है। और उसके बाद पेपर 6 जो है, इसमें भी वही सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों रहेंगे। इसमें hydrology, open channel flow, design of hydraulic structure, transportation engineering, और उसके बाद पब्लिक हेल्थ Engineering, जिसमें वाटर सप्लाई, ड्रेनेज, सैनिटेशन, ये सब है, ठीक है। तो ये सब सिलेबस है डिटेल में, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सही रहेगा। और इंग्लिश में है तो बहुत सही रहेगा आप लोग के लिए। तो यही सब है सिलेबस, और डिटेल में हम लोग इसका प्रिपरेशन करेंगे। जो जैसा कि आपको पता है, हम लोग यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो मेंस का है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कोई क्वेश्चन रहेंगे तो डिस्कस करेंगे, तो साथ साथ में ऑब्जेक्टिव का भी कुछ प्रिपरेशन हो जाएगा कि उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो ये सही रहेगा, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, साथ साथ चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी करें दोस्तों के साथ, ताकि वो भी सही से पढ़ सके और आगे बढ़ सके, ठीक है। तो thank you.